हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक टो माई चानल मेक्स क्रेटिब्स आज मैं फिर आप लोग के शार शेयर करने वाली हूं बच्चों का बैट शीट जो है बेबी शीट कैसे बनाते हैं वह भी हम इसमें जो हमारा राइस का जो बैग आता है उस बैग को यूज करेंगे इसके मैं देखिए अपने अनुसार एक राइस बैग जो है उसे हमें कट कर ली हूं इसके उपर डालने के लिए कोई सभी अप घर में पुराना कपड़ा हो पीलो कवर हो आप इस तरह से रख लीजिए और इसके उपर एक अच्छा सा कपड़ा डालने के लिए कोई भी सारी का प तो और इसे पाइपिंग देने के लिए इसी सारी का जो बॉर्डर आता है वो बॉर्डर को मैं यूज करूंगी इससे बहुत ही खूसुरा देश बेबीशीट आज मैं आपके साथ शेर करने वाली हूं फ्रेंस बेबीशीट तो हम ओनलाइन भी मंगा सकते हैं और हमारा जो जो नाया जनम लिया हुआ बच्चों के लिए तो मैं इसी लिए आपके साथ एवाला शेर करने वाली हूं तो मैं इसे कैसे बिछाओंगी वो मैं आपको बताती हूँ देखिए फ्रेंस इसे मैं बिछा ली हूँ नीचे हम एक अच्छा साड़ी का कोई भी आपका बैट शीट हो या साड़ी का पीस हो रखेंगे उसके बाद हम फ्लोर का जो शीट होता है वो रखेंगे उसके उपर जो है हम कोई भी एक रैंडमली कपड़ा हो टवल हो या बै बैट के उपर डाल के रख सकते हो इससे जो चोटे बच्चे जो बार बार शूशू करते हैं इससे वह शूशू ड्रेन होके आपका बैट को नुक्सान नहीं पहुंचाएगा तो चलिए पहले हम मिशीन के चारो और हम इसमें सिलाई लगा लेते हैं यह कपड़ा हम बीच कपड़ा हम इसलिए डाले क्यूंकि बच्चों को डालने के बाद जो है एक सौफनेस आएगा ओ जो राइस बैक जो खुद्रापन है बच्चों को टच नहीं होगा तो आप इस तरह से बनाएंगे तो बच्चों को भी आराम मिलेगा और आप गोदी में लेते समय भी इसको नीचे रखके बच्चे को गोदी में रख सकते हो देखिए फ्रेंस मैंने जो है पीन सेक्टर के चारो और जो है सिलाई लगा लिए अब देख सकते हो अब हम क्या करेंगे इसमें पाइपिंग लगाएंगे आप चाहे तो बीच में इस तरह से लंबी लंबी सिलाई लगा क कि किट भी कर सकते हो अगर अब पृल्ट नहीं करना चाहते हiu थो ऐसी रख सकते और साइड में हम पाइपिंग लगा रहेंगी देखें फेड़ यह जो पाइपिंग जो सारी का तो फ्रेंड देखिए बेबी शीट बनके जो तयार है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो अच्छी लगी है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर जरूर करें कल एक नए वीडियो के साथ आप प्लीज बाइब ऑगी